समंतरम, रविदास बच्चनम, कोटे दोसे बेनासिनम, रविदासे चरनम ज्यान दरनम, कुल समुयोदारनम, चल चल मन हर चट साल पड़ाऊं, गुर की सांट ग्यान का यक्खर, विशरे पे सहज समाद लगाऊं, परेम पर्टी सुर्त लेखन करहू, रारा ममा लिख यंकर दिखाऊं, इविद मुक्त पेसन कादिक, हिर दिवदार परकास बताऊं, कागद कवल, मत मत सरकर निर्मल, बिनरसना निस दिन गुन गाऊं, कहे रवदास राम जप पाई, संत साख पे बहुड नायां। पर्वसत कार्जो गुरु प्यारिशा संगर जीयो, सारी संतान दासवल्लो, जै गुरु देव, जै गुरु विदास। दास ने जो सब्द क्या है, इस सब्द देव पर सत्गुरु विदास महराजी दे जन्म दिन वाले दिन, इदेते सस्संग होया। गुरु जी ने इस बानी दे विच, मनोसनों एक वदिया जीवन, किस तरह तेरा हो सकता है, तेरे जीवन किस तरह तरक्की हो सकती है। उदे ले दस्या कि सब्द पहिलना चल चल मन हर चट साल पड़ा। उन्हें ने कहा कि सब्द पहिलना तरह नों किसी चट साल पाव पाट साल विच जाना पवेगा। ते उस तो बाद गुरु जी ने क्या है कि पाठ सल्ला दे नाल नाल तेरे चे अध्यात्मक वाद भी होना जरूरी है सब तो पहला गुरु जी ने तलीम ले ही क्या है कि बाच अध्यात्मक वाद ले ही क्या है जो ससंग समावत हो या तुमे नुजार है कि आपने ही नाम लेवा पहुत ही सूजवान बुद्धी जीवी पड़े लिखे बच्चे मैंनो ओफर्च मिले जदो उनने देखिया कि बबाजी उने एकेले बेठे हुईने ते उनने एक गल कीती कि बबाजी अद्यात्मक वाद क्यों जुरूरी है मैं दस्यात हैसी कि जिरी पड़ाई यह केवल ते केवल जिरा अद्यात्मक वाद है इस दोने वाखवाख रहेंगे तिक देवी असली कामजाबी नहीं मिलती पड़ाई दे नाल नाल अद्यात्मक वाद भी होना जरूरी है क्योंकि मैं दस्यात के जिरा केवल ते केवल पड़ाई तक सीमत है वग्यान तक सीमत है वो एक अंद्य दी तरह है ते अध्यात्मक वाद एक लंग्डे दी तरह है कि वग्यान का अंद्य नहीं है वग्यान कनू सारा कुछ मसूस है वग्यान कनू मैं मन दा हाँ कि वग्यान कनू चंगी तरह समझ है वो सारा कुछ जानदा है पर नहीं जेकरोदे जा अध्यात्मक वादना होएगा ते केला वो कुछ नहीं कार सकदा केवल ते केवल जेवी पढ़ाई है सैदाज जोनन पता लग गया होएगा कि वग्यानक अंदा किस तरह है अज जो पूरी दुनिया जेडी है वो करोना वाइरस करके डर गई होई है कि किस दा नतीज़ है वग्यानक अंदा वग्यानक बहुत दौर सकद है वग्यानक बड़ा सेदवन्द है लिकन है अंदा इन्हों यह नहीं पता कि मैं मनुखता गी पलाई वास्ते ही सारा कुझे करना चाहिए कि उल्टा वग्यानक दौर पे आके मैं किस तरह केड़ी मजैल बनामा कि दुनिया दे जादे लोक मरजान वो एटम बाम वो हाइड्रोजन बाम किस तरह दे तियार करा विनास वाले पास से एदी सोच चल दी कास एदेच अध्यात्मक वाद हुंदा मनोख दे विच वग्यान दे विच ते दुनिया दे बिनास वाले पास से नहीं चल ले एदेच एहम नहीं आए अज वग्यानक करके हर कंट्री सोच रहा है मैं एदे तो अग्ये नंग जाँ दुज्जा के इंदा मैं अग्ये नंग जाँ तीसरा कंट्री सोचता है मैं अग्ये हुँआ मेरा दुनिया लो अमन ने इस तरह ही चल रहा है क्यों? क्योंके इनच अध्यात्मक वाद नहीं है अगर वग्यानिक दे नाल नाल अग्ये आत्मक वाद आ जाए तो फिर किसे गल्दी कमी नहीं गय जन्दी जिन्दी सादे घुरु लो हुई सन्द जिना नो अज्यसी मन दे हां जिना दी बानिया दी पूजा कीती जान्दी है उपी बहुत वड़े वग्यानिक सन्द जिस तरह गुरुनानिक देवजी दी बानी लोगो लाख आकास आकास लाख पताल नापताल आज जो ग्यानक केहन लग जया कि कोई अन्त नहीं आएदा एग अलो पंसो साल पहिला कह जे सट गुरु विदास जी ने आज तो सिसो साल पहिला कहता जल की पीत पवन का थंबा रकत बून का गारा हाड मास नाडी को पिंजर पंकी बसे बचारा सत गुरु विदासमा राजी ने आज तो सिसो साल पहिला कहता कि जितनी दुनिया है दो सहारया पे खड़ी है पानी दे उपर और हवा दे उपर अगर हवा दुस्त हो गई तामी जीवन खत्म हो जाएगा पानी दुस्त हो गया तामी जीवन खत्म हो जाएगा इदुना नो दी सबाल जरूरी है जीड़ी का लाजबु गयानक केहन लगए है इता महापुरसा ने सेंकडे साल पहला कहती जीथी उन्हा महापुरसा जीवन गयानक सी सोच सी गयान सी उथी नाल-नाल अदे आतम को वाद वेची वी सान्यों एविकार ने कि उन्हानी सब्दा पला मंगिया गुर्णानिक दिर जीदी बानी पढ़ देने लाश्ट चे अरदास कर देने नामिक नाम चड़ दी कला तेरे पाने सर्वत का पला गुर्विदा जीदा दोहा है ऐसा चाहू राज मैं जहां मिले सबन को अन सोट बड़ो सब सम बसे रवदास रहे परसाई गुर्णी ने कहती जित्थी सबना नू अन मिले सबना दा पला मंगिया लेकन आज वग्यान का गया ते केवल ते केवल हर बेस अपना पला मंग रहे दूजे नू बरबार करन वाले पास से तुरेया हुया यह नहीं है कि वो एक अंदेदी तरह धोड़ते पे आया खुद ही किसी खड़ेच दिग जाएगा आज जो भी यह वग्यान का करके हुए मिनुजाद है कि दिल्ली दिवेच उत्थोने मुख मंतरी ने किया कि केवल ते केवल एक नंबर वाली गड़ी चलाओ जे में आज सात नंबर वाली है त्योंका लाठ वाली होएगा टाक और जिस्त पर लोक नहीं मुड़े गड़िगा चलाओना तो बेसक चलाओन का अगले लोकाने पर गड़िगा सार्णे चलाओन दे रे काम जावनी हो पाई सरकार लेकर उस कुदरत ने एक सुटी जी चल्क दसी अज सार या गड़िगा बंद होगे या अज सारे एक्टो बंद होगे अज सार या ट्रेना बंद होगे या अज सारे हवाई जाज बंद होगे अज ते पंक्सी भी सोच दे होने के आकास चे परदूसन पैल रहा से एक थोड़े दिन दा इतना वार्तावरन सुद्ध किस तरह हो गया गुरु प्यारी सा संगत जीर वो कुद्रत देनाल जदो इनसान खिलावर कर दाए तो यह कुछ हुए था कुद्रत देनाल सेड़ साइड नहीं करने बहुत सारे लोग रब दी होद नो पोल गए रब कोई चीज नहीं आज भी कहीं कहिंदे विकने कुद्रत है कि कुद्रत नो चलाउन वाला कोई किसे सिस्टम है गुरु नानिक देवजी ने क्यासी नानिक मेर सरीर का एक राथ एक राथ वाओ मेरी सरीर का एक राथ है एक कुद्रत है और एक इसनों चलाउन वाला है इते पिछे भी कोई पावर है जो एस सारे सिस्टमनों चला रही है कुद्रत दे हाथे है आज जो चाहे बहुत घर्मी कर दे सारे वैरिस नमार देगी एक कुद्रत दे हाथे अज वग्यानक सोच चपा देता अज वग्यानक चुप करके बै गया तो दासे नहीं कहिंदा के वग्यानक होना नहीं चाहिए वग्यानक होना चाहिए वग्यानक ही दौर सकत है जिस तरह गुर्विदास जर्मी देन पे मैं कि आसी के अध्यातमक वादवाला लंगणा ही रह जाएगा जिवदिछ वग्यानक वादवाद ना होएगा तो किसे मंजल नो नहीं पास सकेगा इसकर के वग्यानक होना भी बहुत जरूरी है पर वग्यानक देनालनाल अध्यातमक वाद होना बहुत जरूरी है कदेवी यसी कुदर्ती जो नेम है उननों पहंगने करना चाहिए आजे इनसान अपनी सानों सोकते ले की कुछ कर रहा है इसने जंगलां दे जंगल अपने ऐसो अरामा देले काट देते हैं आज पूरी वग्यानकान विर्ता पही होई है कि किते गलेसियर देना ओना पिगल जान इस सारा कुछ क्यों बो रहा है मनुख कर के गुरुजी दी बानीच दूजे टंगना किसे ने लिखिया के उनक्या गुरुजी ने जो किया कि चंगे करमा नर सुख होन पैदा मन्दे करमा नर सदा दुख होन दे दुख डिग दे नहीं असमान उत्तों कार्ण दुख दा खुद मनुख होन दे दुख को यह समान तो ने डिग्या कर दे दुख दा कार्ण खुद ही मनुख बन दा दे आज जेवे यह दुख दा कार्ण बने आई मनुख ही बने आ मनुख ने इस दुखानों ले अन्दा परभु नुख साड़े में कोई अनर्जी नहीं है के परभु सानु दुखा चुपा दो गए परभु ने थे सानु बहुत सोना बना के पेज़ जया वरिया सोच दे के पेज़ जया थे क्या लोका ना पला करें उन्हें भी सी किया के तुँ आहो जी बंब बना दी आहो जी या मजैलना बना जिदे करके दुनिया तबाह हो गुरु प्यारी सथ संगज जी इस करके गुरु गरंस से अगदी बानीच कह देता सी सत्पाखी रविदास कि सत्पाखी रविदास महराजी ने जो भी कह उस सच कह उन्हें दी बानीच कदे चुठलाया नी जा सकेगा असी पूरी दुनिया नू ते नई सदार सक दे पर असी गुरु जी दी बानीच जरूर अपने जीवन चे पनान है जित्थी यसी गुरु प्यारी सा संगर जी पढ़ना है लिखना है ज्यानी बानना है उथे अपने आपचे अध्यात्मक वाद नो भी रखना है अध्यात्मक वाद तो कदे दूर ना होया सत्गुर विदास महराजी ने जो किया है सहज समाद उपाद रहे फुनवड़े पाग लिवलागी कहिर विदास परिकास रिधेतार जन्म मरन पहपागी अपने अंदर एक ताकत ले होनी है ऐसोच बनाना नहीं है कि मैंनू करोना वाइरस कुछ नहीं कर सकता असी करोना वाइरस तो ढरना नहीं है उदा मुकावला करना है जो डक्टरा ने क्या उस तरह परीज रखने ने और डरना नहीं है बिलकुल एदे तो अपने अपनों सेफ जरूर रखना उने कोई सेवादार आए हो इसा नो बड़े कबर आए हो इसा न मैं केड़ी गल हूँ एक सार्च पताने किन्ने लाक कैंसर नार हार्ट है एक ना लोक मर जान देने तुसी के लिए सोच पहरी मैं करें हाँ फिर ऐभी दसे के लिए अंदरों मजबूत होंगे उनना करोना वाइरस कुझ नहीं कर सकते असी अंदरों मजबूत होंगे जो सत्गुरा में आवसाननों मैडिटेसन दा तरीका दसे है उतरीके नों अपनाने और जेह कुल साध वैसनों होए आज गुरु जी दी बानी वैसनों पोजन दी चल पही है ते नहीं वैसनों खाओ वाक्या जी वैसनों खान गे उनाच पावर आंदी गुरु प्यारी सा संग जी फिर दी दास गुरु चरना चे भेंती कर दै के अउग नहारे पिता जी बखस गरीब निवाज जे मैं पूत कपूत हूं तों पिता कूलाज एमाल का किर्पा करवक्सस का इंसान उलन हार है तुसी बखसन हार हो मनोखनू बखस लेना होवेगा किर्पा करना होवेगा मिहरा करना होवेगा तांके पूरा विश्व ठे करवे तंदरुस्तर रवे तो गुरु प्यारी साथ संगल जी फिर दास बेंती कर देवे कि जित्थे तुसी गुरु जी ने सानू पढ़ लिखन लेके है पढ़न है ज्ञानवान बढ़न है असी केवल अध्यान नहीं रहना रहे हैं थी के हैं कि अपने अपक्य अपने अपने अपनू अध्यात्में वाधना जूड़ना ज़ोना जोड़ना जिए ग्यानी मी हुमाँगे वग्यानी मी हुमाँगे अध्यात्मक वाधनाल भी जुड़े हुमाँगे तो असी कदे फेल नहीं हुमाँगे सनु सत्गुर जी ने वग्यानिक वग्यानिक भी बनाया और अध्यात्मक वाधनाल भी बनाया तो असी भग्यान नीमी बढ़ना है और अधे आतम को वाधना लगी जोडना है एही सत्गुर जी दा संदेश है सार्य संगतानों दासवलों जै गुर देव जै गुर अविदास आओ सार्य संगता हुन गुरु जी दी आरती न जोड़ा में नाम तियो आरती मजन मुरारी हर के नाम बिन चुठे सदल पसारी नाम तियो आरती मजन मुरारी हर के नाम बिन चुठे सदल पसारी नाम तेरो यासनों नाम तेरो यूरसा नाम तेरो यूरसा नाम तेरा के सरो ले से टकारी हर के नाम बिन चुठे सदल पसारी नाम तियो आरती मजन मुरारी हर के नाम तेरो यूरसा नाम तेरो यूरसा नाम तेरो यूरसा नाम तेरो यूरसा नाम तेरो यूरसारी हर के नाम दिन चुठे सगल पसारे, नाम तेरा दीवा, नाम तेरो बाती, नाम तेरो तेरे माहें पसारे, हर के नाम दिन चुठे सगल पसारे, नाम तेरे की जोत लगाई, नाम तेरे की जोत लगाई, पेयो युजे आरो पामन सगलाई, हर के नाम दिन चुठे सगल पसारे, नाम तेरो तागा, नाम फूल माला, नाम तेरो तागा, नाम फूल माला, पारे आठारे सगल जोठारे, हर के नाम दिन चुठे सगल पसारे, नाम तेरा तुछी चवर जोलाई, हर के नाम दिन चुठे सगल पसारे, दास अठा याठ सठे चारे खाने, दास याठा याठ सठे चारे खाने, नाम दिन चुठे सगल पसारे, केहे रवी दास नाम तेरो आरती, सात्य नाम है हारे पूग तो घारे, हर के नाम दिन चुठे सगल पसारे, हर के नाम दिन चुठे सगल पसारे, हर के नाम दिन चुठे सगल पसारे, अरदास रवी दास नाम का जगत में जन्दा गड़ाया पार, पाप पुरस सब ठक गए जिसे ना पर्यामार, रवी दास नाम का जगत में सुरज चम करया, उपदेश लिया जिस गुरूं से इरदा दम करया, रवी दास नाम इस जगत में है राद के लाल, परापत उनको है सभी साथ गुरू जिन पर, स्वास जाए परवाना करों, पुन पुन लायो वाक्त, परत जान वेराग की तरोय अपनात, स्वीरति करों यात जोड़े सुरो गुरूर विदास, किरुपा कीजियो दास पे करों बुद परकाश, सोह नाम जहाज है चड़े सु उत्रे पार, जो सरदाकर सेवज सत्गुरू पार उतार नहार, नमस्तकार गुरु देव को जुग जुगतार नहार, चिता चमा रिशी बाल मेक जी, नाम देव को जुगतार नाम देव को जुगतार जुगतार पगत कबीर, जैन बहादर सैन की सम्भुक रिशी बालवीर, रंका बंका पीर नहें पगत बिठार नहास, लोलेंगर चलते रहें करो काम को रास, जीया जानत परिवार का रही नाम से ज्यान, गुर्विदास इसी बालमीक जी सदा करे कल्यान, हर सोही रासाड के करियान की आस, तेनार दो जेके जाएंगे सदबा के रविदास, ऐसा चाहूं राज में यहां मिले समन को यन, चोट बड़ो सब संबसे रविदास रहे परसंग, चोट बड़ो सब संबसे रविदास रहे परसंग, जो बुले सो निर्वै सत बड़ो सम रविदास महराज की जै, सौमी गुरुदीप गिर महराज की जै, सब साथ संतन की जै, जय गुरुदीप, जय गुरुदास्ति ! झाल झाल